हेलो स्टुडेंट्स मैं मिधिलेश आपका जो है सब्जिक टीचर आपको जी के पढ़ाने वाला हूँ मैं आज यह वीडियो जो क्लास 8 के लिए है और पहली वीडियो है ठीक है तो इसमें हम आज जी के पढ़ेंगे ठीक है देखते हैं क्या है इसमें तो हम यूनिट वन का से वह मार written Innovation Bah 지ndandepth मैं पहले बात करेंगे किससे प्लाइट की फ्लैंट इस मथ याए त्रपिकल पार्ट है जहां पर जादा बरसात होती है एयुए ठीक है रइन-टीरफारेस्ट उस जगह का जो रहत बड़ा पार्ट है जहां पर बहुत ज़दा बरसात होती है दो इट कवर्स ओनली 6% आप दा अर्थ सर्फिस चुकि अब इसने अर्थ के सर्फिस का केवल 6% कवर किया है फिर भी इट इस हों टू ओवर हाफ अप दे स्पाइसे ऑफ एनिमल और फ्लांट्स अनिमल्स इन दे वर्ल्ड तब भी इसने जो है कि लगभग एनिमल्स और प्ला तो इट आल्सू प्रोवाइट्स मच आप दो वर्ल्ड ऑक्सीजन सप्लाई ठीक तो यह बेटा एक तरह से संसार का सबसे ज्यादा ऑक्सीजन भी सप्लाई करता है ठीक है तो अगर पहले पहले देखो प्लांट्स की बात कर रहा है बेटा बनाना की इन दे ट्रॉपिकल द और बनाना क्रॉप जुकिने बनाना की फोसल होती है उसका आधा जो है प्रोडियूष करता है एक बाल जैसा सेफ में एक ब्रॉमेर जैसा सेफ होता है और उसकी जो लीप्स होती है पत्तियों झो होती है शों न की बाउल्स अफ रैणा इंडिये भॉट्स डा की गैलंस मतलब कई गैलंस वह पानी की बार्सात में जोना ने बात करते हैं पॉन्स क्या होता है पेटेटोफीट एक इसको नाम से इसनम Gnous videos unlike mosses they have xylem and fall like other vascular plants they have other vascular plants के तुलना में they have streams leaves and roots ठीक है बेटा फंस reproduce वाया spores and have neither seeds nor flowers थे रहा है कि फंस जो होता है बेटा वो spores से reproduce करते हैं and उनके पास ना तो seeds होती है सीट मतलब भी नहीं होता है बात करेंगी कैट है कोकोवा इस दा में इंग्रेडियन्ट इन चॉकलेट होता है ना छोकलेट बनाने के लिए यूज होता है वो कोकोवा बीन्स के द्वारा ही यूज होता है कोकोवा बीन्स के अगर मिल्क मतलब दूद के साथ अगर मिक्स किया जाया तो भहुत इस डिलिसियस ड्रिंक बन जाएगा अफ्रिका ग्रोज अफ्रिका जो है संसार का मतलब पूरे वर्ल्ड का टू थर्ड ओको बिन्स प्रोड्यूस करता है और बाकी कौन प्रोड्यूस करता है इसका नाम बहुत लंबाव सा होता है देखो बैटा नाम भी रिखा हुआ है फिगर में उसको देखने के बंबू इस वन आप फास्टेट ग्रोइंग प्लांट यह सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग प्लांट है मतलब सबसे ज्यादा बढ़ने वाला पाउधा एक दिन में बैटा यह लगभग 100 सेंटीमीटर तक बढ़ सकता है इट कन ग्रोव अप्टू 120 फीट और 120 फीट तक यह बढ़ सकता है इस फाउंट इन दर o in the tropicals लोटा उसका पॉठव से पाया जाता है every पाइवरी प्रेश कोसा की छोकट का अन्दर का जो ड्रिंक होता है उसको वह बहुत ही स्वाधिश्ट होता है इस फाइबर इस यूज्ट टू मैट्रेसेस एंड़ लीफ सार यूज्ट फार दम थैचिंग रूप इसके बेटा जो फाइबर होता है वह मैट्रेसेस मतलब कि वह क्या बोलते हैं उसको चटाई उटाई बनाने के लिए प्रयोक किया जाता है फैक्ट कुछ है इसके बेटा फैक्ट क्या है बंबू ट्री जो है बेटा 30% पर्शन और अधर ट्रीज और यह खुद से जनरेट होने वाला तौधा है दूसरा जेप्टर देखते हैं बेटा एनिमल फैक्ट के बारे में देखते हैं अनिमल तौध मतलब बता है लेकर मंतल एक अमेरिकन ऑपुस अनिमल आपंडलų मतलम मतलब कि आदि मतलब हो ही है अमेरिका जो अमेरिका में पाया जाता है यह सोटेस जेस्टेशन पीरियड है मतलब इसके गर्भा कावल की अवधी सबसे छोटी है इट कीप बेबी इन दा वांब यह अपने गर्भ में बेबी को 12-13 दिन तक रखती है मतलब एक बच्चे को बच्चे को मतलब इसके लगभग दो साल की अवधी ठीक है बेटा तो दो साल की अवधी सबसे लंबा जेस्टेशन पीरियड होता है किसका एलिफेंट का जानते हैं न कटफोडवा जिसका चोंच बहुत बढ़ा बढ़ा रहता और वो जो है कि उसमें जो ट्रीज होते हैं उसके जो कहीं पर भी व 20Atी सब्र tipping ठीक है सबसें मतलब पर सेकंड टुन्टीौ टाइम पीकर सकता है ऐसफंजी ए्रिया बिहाइंड इट स्पीक इसके बीग मतलब जो है बीग के पीछे एक इस पंजी एरिया होता है ठीक है जो एज़ सौक एब्जॉर्बर जो सौक को एब्जॉर्ब कर लेता है और इसी लिए जो है कि उसको इंजूरी नहीं होती नहीं तो वेटा अगर हम लोग दाथ से किसी चीज को काटेंगे एक सौप iris इसक की आँखे यर्स अनि नस्ट्रिल सो मतलम न थुना होता है बैटाँ मतलब न तुना नाक के उपर K चीज्व स्मर्लॉल को कैसे चान सकते हैं मूह के उपर होता है ठीक है अंद अ और ताफ ओफ हैड इसके सर के उपर जो इसके 10 अनवल स्थन्त उस एड्रेट के नह हैं almost completely covered by water with very little of its body showing above the surface almost completely लगभग यह पूरी तरह से पानी से जो है cover हुई रहती है with very little of its body इसकी बहुत ही कम body के part जो है surface के उपर दिखाए देते हैं बात करते हैं hummingbirds की hummingbirds the hummingbirds मतलब कि अपने पर सेकेंड में 55-75 तक अपने विंग्स को फ्लाइब कर सकते हैं बात करते हैं अपने पीट पर यह 850 ताइम्स अपने खुद के वेट का मतलब जैसे हम कहते हैं मैं अपने वेट का दूगुना जैसे मेरा वेट 50 kg है तो मैं 50 kg है तो मैं अपने वेट का मतलब की एक 100 kg का वेट अपने पीट पर मतलब बैक पर लाच सकता हूं तो ऐसी 850 ताइम्स जोतना उसका वेट होगा उतना 850 ताइम्स 850 ताइम्स अपने बैक पर यह कवर कर सकता है यह वेट के पराबर यह वेट ले सकता है फिर बात करतें बॉआ तो बॉआ हैसे स्पेशल ही सेंसिटिव और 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 अर्गन्स अन इट्स हेड बैटा इसके हेड पर एक ही सेंसिटिव और होता है विच इंबल्स टू डिटेक्ट गिवन बाई यह वार्म ब्लॉडड़ अनिमल स्टेंडिंग प्लोज टू इट जो की इसको सिगनल देता है कि कोई भी ऐसा वार्म ब्लॉडड़ अनिमल उसके आसपास है या नहीं सेवन टॉपिक है सिंगल काव लेट साउट अनिमल लेट आउट अमाउंट आफ हार्मफुल मेथन गैस मेटा हार्मफुल मेथन गैस का बहुत ज्यादा अमाउंट यह अपने अंदर लेती है विच कैन फिल बाउट 400 लिटर बॉटल जो कि लगबग 400 लिटर के बॉटल को भर सकती है यह बहुत ज्यादा होता है एक दिन में लाइन को जंगल का राजा माना जाता है बट डू यू नो कि आप जानते हैं इसको हरा देगा अगर इनके इन दोनों के बीच में फाइटिंग कराई दी ज होते हैं मतलव इनको किसी भी कलर का पहचान नहीं होता है यह तो यह तो वह वह दिखता है या तो वाइट लाइफ मतलब के लिए इनके लाइफ वाइफ होती है m सौरी तो बैटा नूब और फियरा बा els में пло cargo जानते हैं फिशिज का अडभुत परिवार है सहां खिशह स्य और पूछ इतनी बड़ी होती है जैसे वेल मचली का नाम आपने सुना ओगा चलिए को देखते हैं किसी भी जो है कि एज कैसे डिटर्माइन किया जाएगा इसके स्केल्स की द्वारा बेटा वाटर दा एक्साफिस कार्ड इसके एक्स को बोलते है रो थीक्या विच फीस पॉपल्ली नून अज दा हिल्सा इन इंडिया इस बेटा को इसको बोलते है लिस लिच दा ओर इजन इस नेम में कम दर सकिंग साउंड दे मेंक वें हंटिंग प्रे इंड़ सेंड विच वैजुली रिसेंबल्स डेटा नर्सिंग बेबी इसका नाम आ सकता है यह अपना जो है सिकार सेंड मतलब बालू में करते हैं को सिंस इसको बोलते हैं नर्स सार्क विच इस कंसीड़ दा मोस्ट डेंजरस सार्क ये इस आलसो काल्ड दा मैन इटर बेटा कौन सब बहुत सी डेंजरस सार्क होता है इसको मैन इटर मतलब ये इनसानों को भी खा जाते हैं ग्रेट वाइट सार्क बोलते हैं सो बेटा फिर आता है ट्रोफाल्स दे लार्जेस्ट एंड फास्टेस स्विमिंग फिस लाइब नियर दे सर्फेस अब ऑपनेसियन ट्रू है बेटा अफिस स्कूल ओफिन ब्रेक्स अपट नाइट तो फीड द रजूरी ग्रूप्स तो दे नेक्स्ट मॉर्निंग ये भी ट्रू है अल्द फिस इन स्कूल आर्मुस्ट द सेम साइज ये भी ट्रू है फिर उसके बाद वन फोर्थ आफ आफ आल फिस इन तो यह हो गया हमारा जो है थार्ड चैप्टर आते हैं फोर्थ चैप्टर की तरफ इसको थोड़ा सा रीड करिएगा आप लोग अपने से ठीक है मैं कुछ बता दे रहा हूं इसके बारे में ठीक है देरारा नंबर आफ इस्ट्रेंज क्रेचर्स इंदेश्टी बहुत स्कमिल जानते हैं अपने स्बस्रीट पराणिया को देखने को मिलेंगे यह कहा जाता है कि पेटा हम अपने सोलर सिस्टम के बारे में जादा जानते हैं लेकिन अपने समुद्रिक बारे में पता है लें लेकिन समुद्र की घहराईयों को कोई नाप नहीं सका है आए बात करते हैं जाइंट स्क्वेट की वेरी फ्यू इनिमल्स अब वर्ल्ड सार लार्ज जाइंट स्क्वेट जाइंट स्क्वेट के लंबा कोई भी बहुत ही कम प्राणी ऐसे होंगे जो है कि इस कितना लंबा हों इस बॉड़ी इस कंपोज्ट ऑफ मैं जो है मैंटल एट आंप एंड टू लॉंगर टैंक्रिकल्स इसका जो आर्म सोता है एंड लॉंग टैंक्रिकल्स होता है है विस्ट्रॉंग संक्षम कप्स विसे इट यूजर्स तू होल्ड ऑन टू इट स्प्री जो एबिटा अपने सिकार करने के लिए मतलब अपने खाने के जो है पकड़ने के लिए यूज करते हैं इट इट जस्ट अबाउट एनिफिंग इट कैच यह वहीं खाते हैं जो यह पकड़ सकते हैं वी नोग वेरी लिटिल अबाउट इस मिस्टीरियस क्रेचर हम बहुत ज्यादा नहीं जानत इट इस कार्णियोरस एंड इट सब्रेदर इज एवलेबल वाटेवर इस वेलेबल जो कुछ भी अबलेवल होता है यह खा लेता है कुछ भी खीक है इट कैं सर्वाइब बिदाओट फूड और मंस फोर मंस बिटा यह सर्वाइब कर सकता है बिना जो है कि भोजन के महीनों इस अब बेटा जो है कि अपने आपको रोल करता रहता है बाल की तरह जो की बेटा इसके मतलब की तरह जो है किसको जो है कि प्रोटेक्शन देता रहता है blue ringed octopus देखते हैं it has the size of a golf ball golf ball जैसा इसका size होता है however its venom is toxic enough to kill the humans इसका जो venom होता है इतना toxic होता है कि किसी भी इंसान को आसानी से मार दे सकता है there is no one antidote to the venom of this creature इस प्राणी का कोई भी antidote नहीं बना अभी तक ठीक है फिर आता है आपका जो है कॉफिनिस जो है कॉफिन फिस इसको हैंड फिस की नाम से भी जाना जाता है as it can walk along the sea floor on salt समुद्र के फ्लोर पर बहुत स्वार्ट लेग लाइक फिन्स लाइक दा फफलर फिस जो है इसके बार में आप लोग पढ़िएगा मैं नेक्स्ट वीडियो में इसको समझा दूँगा तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बेटा और चार चैप्टर आपके हो चुके हैं आपके कुछ बनेंगे तीन चैप्टर चैप्टर में से जितना पढ़ाया हूं और तीन चैप्टर तक जितना बनेगा आपका क्वेश्चन वहीं से बनेगा ठीक है तो आप लोग इसको अच्छे से पढ़ लिजेगा कोई भी टॉपिक या कोई भी पॉइंट नहीं समझ मे मिलेगा ठीक है बेटा तब तक के लिए धन्यवाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैहिंद जैफारत